हेलो बच्चों, सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। देखिए, एक numerical है interference का। क्वेश्चन कह रहा है कि one of the two identical slits producing interference in Young's experiment is covered with glass so that the light intensity passing through it is reduced to 50%. Find the ratio of the maximum and minimum intensity of the fringe in the interference pattern. जरा interference pattern की बात कर रहे हैं तो जरा दिमाग लगाइए अपना। आपने Young's experiment पढ़ा है कि अगर दो slits है, मान लिया एक स्लिट S1 है और एक स्लिट S2 है। स्लिट का मतलब होता है कि स्मॉल होल जहाँ से लाइट निकल रही है, और ये लाइट जा कर के यहाँ कहीं पर्दे पे, मान लेते यहाँ से ये यहाँ जाके मिल रही है और ये यहाँ से यहाँ जाके मिल रही है, और यहाँ मान लिया जो दो लाइट रहे उनकी इंटेंसिटी I1 I2 है। तो हमने पढ़ा है कि जो इंटेंसिटी आपको रिजल्टिंग मिलती है वो मिलती है I1 plus I2 plus 2 I1 I2 cos phi। ये आपने पढ़ा है, ठीक है। 2 root I1 I2 cos phi, ये आपने रिजल्टिंग इंटेंसिटी का फार्मूला पढ़ा है, ठीक है। अब मैक्सिमम इंटेंसिटी के लिए cos phi की वैल्यू मैक्सिमा होना चाहिए, तो मैक्सिमम के लिए फॉर मैक्सिमा आपने पढ़ा है कि cos phi की वैल्यू मैक्सिमम that is 1, तो आई मैक्सिमा जो निकलेगा वो निकलेगा आपका I1 plus I2 plus 2 root I1 I2। तो इसको लिखा जाएगा root I1 plus root I2 का होल स्क्वायर। याद होगा आपको। फॉर मिनिमा आपने पढ़ा है कि भाई अगर मिनिमा इंटेंसिटी है वहाँ पर, ठीक है, तो मिनिमा में cos phi की वैल्यू है -1, तो आई मिनिमा की जो वैल्यू आएगी वो इसी प्रकार से आएगी root I1 minus root I2 का होल स्क्वायर। ये ऐसा आपने टॉपिक पढ़ा है। अब यहाँ पर दो लाइट सोर्स हैं, सिंपल सी बात है, लाइट सोर्स जो लिया जाता है वो यहाँ पर एक लाइट सोर्स लिया जाता है, यहाँ पर, यहाँ पर, और यहाँ से लाइट जाती है और इन दो सोर्सेज पे गिरती है। तो सिंपल सी बात है, इन दोनों सोर्सेज से जो लाइट निकलेगी वो सेम इंटेंसिटी की होगी, ठीक है। अब जरा इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा समझने की कोशिश करिए। <clears throat> हमने माना कि यहाँ से जो लाइट जा रही है पहली स्लिट से, उसकी इंटेंसिटी मान लिया है आई नॉट, और यहाँ से जो लाइट जा रही है उसकी इंटेंसिटी भी है आई नॉट, ठीक है। दोनों की इंटेंसिटी सेम है क्योंकि सेम सोर्स से दो भागों में ब्रेक करके हम लाइट को आगे बढ़ाते हैं। तो जो आई मैक्सिमा होगा आई मैक्सिमा होगा यहाँ पर वो होगा रूट I one यानी root I naught plus root I naught का होल स्क्वायर, सही कहा मैंने। और जो आई मिनिमा होगा वो क्या होगा, root I naught minus root I naught का whole square, that is 0। और इसको लिखेंगे तो 2 आई नॉट का स्क्वायर करोगे तो आएगा 4 आई नॉट आएगा, ठीक है। ये आप जानते हैं। रेशियो निकालने के लिए डिवाइड करो दोनों को। अब यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा चेंज है। क्वेश्चन कह रहा है कि one slit, one experiment that one slit, if one of the two identical slits producing the interference in Young's experiment is covered with glass। अब क्या हुआ कि एक स्लिट इसमें glass से कवर कर दी गई, यानी यहाँ पर जो है glass लगा दिया गया, कांच लगा दिया गया। अब कांच लगाया गया तो लाइट जब गई तो आई नॉट यहाँ से इंटेंसिटी की है, लेकिन ये कह रहे हैं कि 50% लाइट को ये पास होने देता है, 50 को रिड्यूस कर देता है। यानी अब यहाँ इस स्लिट से जो लाइट निकलेगी वो आई नॉट नहीं निकली, आई नॉट का 50% निकला। यानी यहाँ पर जो लाइट इससे बाहर निकली वो आई not dash थी जो आई नॉट की आधी थी, ऐसा बोला इन्होंने, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम इस केस में इंटेंसिटी मैक्सिमा और मिनिमा निकालें तो देखिए क्या निकलेगी। अगर यहाँ पर हम I max निकालते हैं, I max, तो हमने क्या बताया, रूट आई नॉट, तो रूट आई नॉट, तो ये रूट आई नॉट हो गया ये वाला सोर्स, और plus root I naught by 2, ये वाला सोर्स आधी इंटेंसिटी की लाइट डाल रहा है, इसका होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करते हैं। देखो इस ब्रैकेट के अंदर रूट आई not common ले लेते हैं, तो अंदर बचेगा 1 प्लस 1 अपान रूट 2 का होल स्क्वायर, ठीक है। जब होल स्क्वायर को ऑपरेट करेंगे तो आई नॉट के ऊपर आएगा तो ये आई not root हट जाएगा, और यहाँ पर एलसीएम ले लीजिएगा तो आएगा √2 प्लस 1 अपान √2 का होल स्क्वायर, यानी कि आएगा आई not bracket में √2 प्लस 1 का होल स्क्वायर और अपान √2 का स्क्वायर 2 हो जाएगा। तो ये तो हो जाएगी मैक्सिमम इंटेंसिटी जो वहाँ मिलेगी, ठीक है। अब जब यहाँ पर आई मिनिमा लेंगे आप तो क्या आएगा, root I naught minus root I naught by 2 का होल स्क्वायर, ठीक है। जरा राइटिंग गंदी है उसको एडजस्ट करिएगा। रूट आई नॉट का आई नॉट बाहर, ये बचेगा √2 माइनस 1 का होल स्क्वायर अपान 2। तो ये आई मैक्सिमा हो गया और ये आई मिनिमा हो गया। आपसे वो कह रहे हैं कि जो मैक्सिमम इंटेंसिटी की लाइट है और जो मिनिमम इंटेंसिटी की लाइट है उसका रेशियो निकालिए, निकाल लीजिए। तो I max upon I min, का रेशियो निकालना है। अब थोड़ा मैथमेटिकल कैलकुलेशन देखिए, I max क्या है, I naught √2 plus 1 का होल स्क्वायर अपान 2, और आई मिनिमम क्या है, I naught √2 minus 1 का होल स्क्वायर और अपान 2 ऊपर जाएगा। ये 2 2 कट गया, आई not I naught cut गया। अब इसको कैलकुलेट करिएगा, √2 प्लस 1 को क्या लिख सकते हैं, 1.414 प्लस 1 का होल स्क्वायर, और इसको 1.414 माइनस 1 का होल स्क्वायर, तो ये आएगा आपका कितना, 2.414 का होल स्क्वायर अपान 0.414 का होल स्क्वायर। अब इसको सिंपली मैथमेटिकली सॉल्व कर लीजिएगा और सॉल्व करके अपने आप रेशियो जो निकलना होगा वो निकल आएगा। This is your answer. ठीक है, समझ में आ गई बात। तो ये दो numerical थे, एक पहले अभी हमने डिस्कस किया, देख लीजिएगा। नमस्कार।